Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL Learning, Dr. Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, बहुत दिन से ना हम लोग हमेशा परेशान रहते हैं, सर Noun Phrase क्या है, सर एडजेक्टिव फ्रेज क्या है, सर ये कैसे बनेगा अंग्रेजी, सर ये कैसे बोले अंग्रेजी, हमेशा परेशानी से बोलते हैं क्या करे यार, कहाँ जाऊँ, एक समस्या है, क्या क्या पढ़ूं, ये विचाराधीन है। कोई भी तरह के सेंटेंस होता है ना, कुछ भी होता है ना, हम लोग बड़े मायूस हो जाते हैं और बोल नहीं पाते, किसी चीज़ को कर नहीं पाते, लिख नहीं पाते। एग्जाम का क्वेश्चन Noun Phrase क्या होता है, Noun Phrase सिंगुलर होता है कि प्लूरल होता है, कैसे सेंस करें, कैसे सोचें, तो आपके लिए जबरदस्त तरीके से आज Noun Phrase लेकर के आया हूं और सेंटेंस लेकर आया हूं जो आपको बोलने में भी काम आएगा, राइटिंग में भी काम आएगा और अंडरस्टैंडिंग तो क्लियर करेगा ही करेगा। तो आइए देखते हैं गजब तरीके का कॉन्सेप्ट, जैसे डब्ल्यू एच Noun Phrase के रूप में। डब्ल्यू एच अब तक आपने देखा होगा कि इंट्रोगेटिव होता है। डब्ल्यू एच का मतलब क्या है? डब्ल्यू एच का मतलब व्हाट है, वेयर है, व्हेन है, हाउ है, इस तरह के वर्ड रहता है, इसे हम डब्ल्यू एच कहते हैं। तो इस डब्ल्यू एच वर्ड को हम नाउन बना दे रहे हैं, यानी डब्ल्यू एच एडजेक्टिव था, जैसे which book do you like. W H pronoun था, जैसे where are you going, what do you read. तो डब्ल्यू एच प्रोनाउन भी होता है, डब्ल्यू एच एडजेक्टिव भी होता है, डब्ल्यू एच कंजंक्शन भी होता है। I don't know where you are going, मुझे नहीं पता तुम कहां जा रहे हो। I want ना कि आप अंग्रेजी बोलना लिखना सब सीख जाओ। यानी डब्ल्यू एच जो वर्ड है वो कंजंक्शन भी है, एडजेक्टिव भी है और वो प्रोनाउन भी है। और अभी जो पढ़ा रहा हूं डब्ल्यू एच एक Noun Phrase के रूप में, यानी डब्ल्यू एच को हम नाउन बना रहे हैं। पहले समझिए कैसे, वो हिंदी में एग्जाम्पल लिया हूं ताकि आपका दिमाग कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, दिमाग को झकझोर दे, आपके आइडियाज को क्लियर कर दे और फिर बड़े आसानी से आप अंग्रेजी को समझ पाए कॉन्सेप्ट क्या है। यानी डब्ल्यू एच Noun Phrase, यानी फ्रेज के रूप में हम डब्ल्यू एच को कॉन्सेप्ट कर रहे हैं। यानी हमने बोला क्या पढ़ें, यह विचाराधीन है। क्या पढ़ें यानी क्या पढ़ें, इसका मतलब विचाराधीन है, यानी यह, यह जो यह वर्ड है यह का अंग्रेजी नहीं होता। पहला कॉन्सेप्ट, यह का अंग्रेजी नहीं होगा, यह नहीं होगा, ठीक है। अब यह जो है किसके बारे में कह रहा है, ध्यान दो, जब कोई चीज किसी के बारे में कहता हो तो वह प्रोनाउन होता है, यानी यह जो वर्ड है यह प्रोनाउन है। और क्या पढ़े तो जिसके बारे में कह रहा है वह यह किसको इंडिकेट कर रहा है, क्या पढ़े को, इसलिए क्या पढ़ें नाउन हो गया है। समझिए बढ़िया से, यानी क्या पढ़ें यह विचाराधीन है, यह कौन, तो क्या पढ़ें, क्या पढ़ें तो विचाराधीन है ना, इसलिए क्या पढ़ें नाउन होता है, है ना। तो क्या पढ़ें नाउन हो गया, तो नाउन के बारे में जो कहता है वही तो प्रोनाउन होता है। तो यह हो गया प्रोनाउन, विचाराधीन है, और यह का अंग्रेजी भी नहीं होगा, इसलिए यह यहाँ पे सिर्फ इज ऑक्सिलरी वर्ब से हेल्प लेगा, और यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब हमेशा इज या वाज का प्रयोग करेंगे। अगर है है तो इज का प्रयोग, और यहाँ पे था होगा तो वाज का प्रयोग। यही ध्यान देना है आपको, ऑलवेज सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है नाउन, Noun phrase में। तो यहाँ पे W H as a noun phrase है, तो आगे इसका स्ट्रक्चर भी दूंगा, पचासों सेंटेंस का प्रैक्टिस अभी करवाऊंगा। अभी का टाइम सात बजा है, आप पढ़ रहे हो ना, आप बिल्कुल पढ़ते रहो, हल हिलना नहीं है। आप कमेंट में कोई कुछ नहीं करना, अमेंट कमेंट से दूर रहना है, सीधा पढ़ाई पे ध्यान देना है, सीधा टू द पॉइंट स्टडी करना है, हिलना नहीं है, सीधा पढ़ना है। अब मेरे साथ देखिए, कहाँ जाएं यह अनिश्चित है, यह कौन है भाई तो कहाँ जाएं, यह कौन है तो कहाँ जाएं, तो ये जो कहाँ जाएं है ना, यही आपका बन गया क्या चीज, यही बन गया Noun Phrase. इसी को Noun Phrase कहते हैं, यही Noun Phrase है। और इसे यह का अंग्रेजी नहीं होगा, यह का जो अंग्रेजी है यह नहीं होगा, और यही चीज समझना है। अब इसके आगे कॉन्सेप्ट चलते हैं, जरा तेजी से पढ़िए। हमने कहा डब्ल्यू एच, देखो दिया ना स्ट्रक्चर, डब्ल्यू एच के साथ टू लगाया, टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाया, और वर्ब क्या लगा दिया, सिंगुलर। वर्ब क्या लगा दिया, सिंगुलर। यही तो समझना है मेरे दोस्त। हमने कहा W H plus two plus V one plus verb क्या लगा दिया, सिंगुलर। यही तो कॉन्सेप्ट है आपका अंग्रेजी का। अब हमने कहा कि W H plus two plus V one plus verb, जैसे हमने कहा क्या पढ़े, पहले एक एक वर्ड सिखा रहा हूं, एक एक आइडिया दे रहा हूं, आप सुनिए, कम ऑन, कहां ध्यान, कहां ध्यान है तुम्हारा? सबसे पहले ध्यान दो, आप अंग्रेजी सीख रहे हो, आप अकेले मत पढ़ो, आप इस चीज को ना दस लड़कों से ना फोन पे शेयर करो, दस बच्चों को व्हाट्सएप पे शेयर करो, फेसबुक पे शेयर करो। क्यों करें शेयर सर? क्योंकि आप उसे पूछो कि क्या तुम इस तरह से पढ़ते हो, आप उसे पूछो क्या इसे बेहतर पढ़ते हो। अगर दोनों में आदान प्रदान होगा तो नॉलेज का जब हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो नॉलेज बढ़ जाता है। जब हम किसी ज्ञान को बांटते हैं तो ज्ञान बढ़ जाता है। इसलिए बांटना सीखिए। मेरा तो मकसद है पूरे हिंदुस्तान में नहीं पूरे विश्व में क्रांति फैलाना अंग्रेजी का। इसीलिए हमने काम किया था इक्यावन बावन लाख सब्सक्राइबर चैनल पे, लेकिन वो चैनल अभी मेरे पास एक्सेस में नहीं है, इसलिए अभी फिलहाल इसी में पढ़िए और रात को नौ बजे डीएसएल स्पोकन पर पढ़िए। ये दोनों चैनल को तेजी के साथ सब्सक्राइबर करके रख लीजिए आप, ये आपको काम आएगा दोबारा पढ़ने में, तिबारा पढ़ने में। ये बड़ा महत्वपूर्ण चैनल है डीएसएल लर्निंग और डीएसएल स्पोकन, ये दोनों पढ़ना है। अब देखिए क्या पढ़ें, what to read, what to read, what to read, where to go, कहां जाएं, वेयर टू गो, कितना देर कहां जाएं, where to go, where to go, कहां जाएं यार, वेयर टू गो। लंबा बनवाऊंगा, बड़े बड़े सेंटेंस दूंगा, पेशेंस रखो, पेशेंस। क्या पढ़ें, व्हाट टू रीड, कहां जाएं, वेयर टू गो, कितना देर ठहरे, हाउ लॉन्ग टू स्टे, कितना देर पढ़ें, हाउ लॉन्ग टू रीड, कितना देर, समझ पा रहे हो? अब देखो अगला सेंटेंस बहुत मजेदार है। क्या पढ़ें यह विचाराधीन है, क्या पढ़ें, व्हाट टू रीड, पता था ना। अब देखो यह, यह का अंग्रेजी इट नहीं होगा, इट का यह का अंग्रेजी दिस नहीं होगा, क्योंकि यहां पे सेंटेंस व्हाट टू रीड जो वर्ड है यह अपने आप में Noun Phrase है, Noun Phrase है, वर्ब ले लिया, इज अंडर।
Consideration. What to read is under consideration. What to read is under consideration. Are you getting my point? समझ में आ रहा है मुद्दा? वहां कितना देर ठहरे यह तय नहीं है, वहां कितना देर ठहरे यह तय नहीं है। How long to stay there is undecided. अगर वो यह तय नहीं था, वहां कितना देर ठहरे यह तय नहीं था। How long to stay there was undecided, was undecided, यह समझना है। वहां कितना देर ठहरे, how long to stay there is undecided, यानी डिसाइड नहीं है। है ना मजेदार? बड़े बढ़िया से इसको स्क्रीनशॉट ले लो। मैं तो कहता हूं वीडियो रोक के दोबारा देखो, तिबारा देखो, शेयर करो दोस्तों के साथ। व्हाट्सएप पे अंग्रेजी डिस्कस करते हैं, घर से निकलना मना है ना तो फोन पे डिस्कस करते हैं। व्हाट्सएप पे 10 को शेयर नहीं किया तो फिर क्या किया, इसको शेयर नहीं किया तो क्या किया। यहां देखो, क्या करें क्या ना करें, क्या करें क्या ना करें, यह निर्णय करना कठिन है भाई। क्या करें क्या ना करें, यह निर्णय करना कठिन है। What to do and what not to do, ये not to do, यहां पे आप चाहो तो ये टू do को ना भी लगाओ तो काम चल जाएगा। कहोगे लगा दूंगा सर तो लगा दो, ना लगाऊंगा सर ना लगाओ, दोनों सही होगा। हमने कहा what to do and what not, what to do and what not is tough to decide. यह निर्णय करना कठिन है, निर्णय करना कठिन है, टफ टू डिसाइड है। यानी what to do and what not to do, क्या पढ़ूं क्या ना पढ़ूं, what to read and what not to read, क्या करूं क्या ना करूं, what to do and what not to do, what to do and what not, what to do and what not. Are you getting? इस तरह से कहां जाऊं मैं नहीं जानता हूं, कहां जाऊं मैं नहीं जानता हूं, यानी where to go I don't know, I don't know where to go, I don't know where to go, where to go I don't know, right, I don't know where to go, where to go I don't know. Are you getting my point? Clear concept. Next concept is जाएं या ना जाएं, यह समस्या है, यह समस्या है, इज अ प्रॉब्लम, यह समस्या है, इज अ प्रॉब्लम। जाएं या ना जाएं, यह हो गया सस्पेंस, यह क्या सस्पेक्ट हो गया, डाउट हो गया। जहां पे डाउट होता है वहां वेदर का प्रयोग करते हैं, यानी whether to go और not, whether to go और not is a problem, where to go और not is a problem, where to go यानी वेयर टू गो, जाऊं या ना जाऊं, where to go और not is a problem, where to go और not is a problem, right. क्या पढ़ें यह निर्णय करना मुश्किल है। कितना पढ़ें, कहां पढ़ें, क्या पढ़ें, कितना पढ़ें, how much to read, how much to read is tough to decide, how much to read, है ना, मजा आ रहा है ना, जबरदस्त। मुझे पता है यह आप कम से कम 10 लोगों को शेयर करने वाले हो आज, मुझे पूरा भरोसा है आप दोस्तों से पूछोगे, बार बार पूछोगे, बड़ा मजा आएगा। यानी how much to read is tough to decide. पता है क्या करो, इसको और बेहतर पढ़ना चाहते हो ना, तो एक मेरा ऐप आया है, DSL learning app, sorry Krantikari English ऐप। क्या बोला? Krantikari English ऐप, राइट। तो Krantikari English ऐप, ये जो ऐप चल रहा है ना, यहाँ पे जो ऐप है ना, इसको क्या करो, अभी डाउनलोड कर लो। प्ले स्टोर पे जाओ, प्ले स्टोर पे जाकर के Krantikari English ऐप, क्या कहा? क्रांतिकारी नाम है यार, K R A N T I K R I, Krantikari English, real बात है। आप जाओगे प्ले स्टोर पे, वहां पे डालोगे Krantikari English ऐप, मेरा फोटो लगा होगा कोट में, लाल कोट में, राइट। उसे क्या करना, डाउनलोड करना, और डाउनलोड कर करके उसमें देखना, जो मांगेगा फोन नंबर, ईमेल नंबर देते रहना, फ्री में डाउनलोड है, कोई दिक्कत नहीं। सारे वीडियोस आपको उसमें मिलेंगे और बहुत सारे वोकैब मिलेंगे, बहुत सारे प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगे आपके और बड़ा मजा आएगा। उसको डाउनलोड कर लो और शेयर करोगे तो पॉइंट भी मिलेगा, पता है। नीचे स्क्रॉल करना, उसको शेयर भी करना है, बड़ा मजेदार ऐप है, उसको डाउनलोड करिए और पढ़िए। ये जो नंबर दिया है, कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए। और फिर से एक बार इसको कल मिलते हैं आपसे एक नए क्लास में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इसको एंजॉय करिए, मजे लीजिए। Thank you very much.
आज और अभी डाउनलोड करें Krantikari English app Google Play Store से। बुक्स ऑर्डर करने के लिए दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें और अपना ऑर्डर प्लेस करें।